पैसा एक ऐसी चीज है जो सभी को प्रिय होती है। खास कर आज कल कम्हंगाय के जमाने में पैसा सबकी जरूरत बन जाता है। इसलिए हर किसी की यही कुछिस होती है कि उसके जूली में जादा से जादा दौलत आ जाए। लेकिन सायद भागे में हर किसी कैसा लिखा नहीं होता है कई मामलों में इंसान के कड़ी मेहनत के बाउजूद भी उसे मंचहा पैसा नसीब नहीं होता है ऐसा उसकी मुड़े भागे की वज़े से होता है जब आपकी किसमत ही खराब हो तो पासरा का पैसा भी खर्च हो जाता है इसी बात को ध्यान में रखते विए आज हम आपको एक ऐसा उपाई बताने वाले हैं जिसके बाद यानि कि जिसको जबाने के बाद आपको पैसो की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा आईए जानते हैं इसके बारे में नमस्कार दोस्तो कैसे हैं आप से लेकिन आपने कभी गौर किया है गनेज जी भागय के विधाता है किसी भी जातक के भागय को कैसे पलटना है ये गनेजी को अच्छे से आता है यदि गनपती बप्पा आपसे बेहदी खुस हो जाए तो पूरी किसमेत आपकी बदल सकते हैं इसी करी में आज हम आपको एक ऐसा गनेई सुपाई बताने वाले हैं जिसे अजमाने के बाद धन से संबंदित मामलों में आपका आगे बेहदी प्रबल हो जाएगा इसके बाद आप जो भी कारेंगे उसमें आपको धन की ब्राप्ती होगी और सफलता मिले वाली है आईए चलते हैं और जानते हैं इसके बारे में देर किस बात की है इस सुपाई को आपको बुद्वर के दिन करना है क्योंकि ये गनेश जी का दिन होता है और इस दिन वे अपने भक्तों की कुपार जल्द ही सुनते भी हैं सबसे पहले आप बुद्वार को सुबह जल्दी उठकर अस्नान कर ले और केले कई पत्ता लेकर आए उसे गनेज प्रतिमा के सामने रखें इस केले के पत्ते के उपर आपको तीन धेरी बनानी है पहली धेर प्रति को केले पर रखी सामगडियों पर भी आप जरूर दिखाएं फिर गनेजी के सामने माथा टेग कर अपने धन से संबंदि समस्या बताएं मनोकामना बताएं केले के पत्तव पर रखी चावल के ढ़ेरी को अन्या चावल में मिलाकर अब इसकी खीर बना दे वहीं गेह और सी जो है शिक्कों की आपनी टीशीटी भी भी तिशीनी में रख दें इससे बरकत बनी रहती है इसके बाद एक स्काप और में वह उपने पर्स में भी रख सकते हैं जिसे आप खर्च बिलकुल ना करें बाकी के स्पारें आप गरीब से इन क्रिशायों को reporting आपको कभी क अगले वीडियो में एक नई जानकरे के साथ फिर से मिलूंगी तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों